जैन कुम और उनका वाट्स एप आविभाजित सोवियत रूस में एक छोटे से गाउ में जन में जैन कुम गरीबी और आभाव के बीच बड़े हुए इनके घर में बिजली के कनेक्शन के लिए पैसे तक नहीं थे कुम की मां बच्चों की देखभाल करने का काम करती थी कुम दुकानों में जाडू पोचा का काम करते और दिन रात इस उधेडबून में लगे रहते कि अपने व्यवसाय को कैसे चालू करें 18 साल की उम्र में कुम ने इसी दुकान में काम करते हुए कम्प्यूटर नेटवर्किंग की किताब पढ़कर पूरी नेटवर्किंग ही सीख डाली इसके बाद सैन जोन्स स्टेट यूनिरसिटी में सिक्योरिटी टेस्टर के तौर पर काम किया इस बीच ब्रायन एक्टन कम्प्यूटर इंजिनियर से मिलना उनकी जिन्दगी का अहम पढ़ाओ बना कुम को याहू के इंफ्रास्ट्रक्चर इंजिनियर की नौकरी मिल गई यहाँ जिन्दगी में कुछ करने की उनकी उमंग को जैसे पर लग गए कुम ने सन 2007 में याहू की नौकरी छोड़कर एक आईफोन खरीदा वे घंटों मैसेजिंग का तरीका खोज दे एक दिन उन्हें एक एप्लिकेशन का आईडिया मिला और लगा की पूरी दुनिया को सिंगल प्लेट फार्म पर लाया जाए जिससे लोग सूचना का आदान प्रदान आसानी से कर सके कुम कोडिंग और डिकोडिंग में सैक्डों बार असफल हुए तब कहीं जाकर वाट्स एप बनाने में काम्याबी मिली कुम की इस जित पर पूंजी पैसे जिमकोईट्स नामक एक वेक्ति ने लगाई कुछ ही दिनों में यह अप्लिकेशन मोबाइल की दुनिया का नंबर वन अप्लिकेशन बन गया एक रैस मिल्का बनना राजेंद्र नामक एक छोटा वेपारी कई सालों से आनाज का वेपार कर रहा था उसने व्यापार बढ़ाने हेतु राइस मिल्क खोलने का विचार किया उसके पास भूमी स्वेम की थी पर अन्य जरूरतों के लिए राजेंद्र को पूंजी की आवशक्ता थी अता उसने इस्थाई पूंजी जैसे भवन, मशीन, फरनीचर आधी खरीदने के लिए बैंक से रिण लिया कामकाजी पूंजी जैसे शुरुवाती खर्च, वेतन, बिजली बिल, मजदूरी, आधी है तु, स्वेम धन लगाया राजेंद्र को एक सरकारी योजना के अनुसार, लगू उद्योग को प्रोचसाहन हेतु, प्रशास की मदद एवं छूट भी प्राप्त हुई मिल में 20-30 मजदूर काम करते हैं, जिसमें 2-3 महिलाएं हैं, ज्यादातर कर्मचारी आस्थाई हैं, इन्हें प्रतिदिन या साप्ताहिक मजदूरी मिलती हैं कुछ स्थाई कर्मचारियों को मासिक वेतन के साथ साथ कर्मचारी बीमा की सुविधा भी प्राप्त हैं मिल में अत्यादुनिक मशीन होने के कारण साल भर उत्पादन चलते रहता हैं यहां पर प्रमुखरूप से शाषन द्वारा दे धान से चावल तयार कर वापस शाषन के गोदामों में भेज दिया जाता है धान से चावल तयार करने का भुगतान शाषन द्वारा लगभग प्रतिमा कर दिया जाता है शाशन द्वारा छूट भी दी गई है कि सूखे या अन्यकार्णों से धान उपलब्द नहीं कराने की दशा में मिल मालिक बाजार से धान क्रै कर अपने नुकसान की भरपाई कर सकता है इस प्रोचसाहन के कारण राजेंद्र ने साहस जुटा कर मिल लगाए एक चाय नाश्टे की दुकान रायपूर के एक व्यस्त इलाके में रमेश चाय नाश्टे की दुकान चलाता है उसने यह जानकारी दी है कि वह चाय के दुकान कैसे चला रहा है रमेश ने इस्थाई पूंजी, बरतन, गैस सिलेंडर, सामगरी रखने के लिए एक लकड़ी का स्टॉल पर व्य के लिए 10,000 रुपे की राशी अपने रिष्टेदार से उधार ली और उसे ब्याज दिया तालिका, रमेश की दुकान की मासिक आयवे विवरण आमदनि, प्रति दिन चाय और नाष्टे के विक्री 2,000 रुपे महीने भर में चाय और नाष्टे के विक्री 26 दिन के 52,000 रुपे प्रतिमा दुकान मालिक के पास 6 बचे रुपे, 52,000 रुपे, रिण 33,000 बराबर 19,000 रुपे चुकि यह स्वारोजगार है, उसे इसी पैसे से अपने परिवार का गुजारा करना होता है इसके लिए उसे 16,000 रुपे प्रतिमाह की आवशक्ता है वह महीने में 3,000 रुपे की बचत या लाब अरजित करता है इस बचत की राशी से वह भविश्य में अपने दुकान को बढ़ाना चाहता है तो बच्चो इस अध्याय में आपने देखा कि उत्पादन के लिए किन-किन साधनों की आवशक्ता होती है और इन साधनों का उत्पादन में क्या महतुपूर योगदान होता है किसे भी शहर के विकास के लिए इन साधनों का क्या योगदान होता है 36 गर राज्य निर्माण के बाद से अब तक लगातार विकास की और आगे बढ़ता रहा इसका सबसे बड़ा कारण यही था कि यहाँ पर उत्पादन के इन साधुनों की पर्याप्त उपलब दता थी और साथ में रिड के लिए सरल ऐसी सरकारी नीतिया थी जिनके द्वारा यहाँ बड़े बड़े उद्योग लगाये जा सके और इससे ना केवल रायपूर शहर के लोगों को बलकि 36 गर राजजी और 36 गर राजजी के बाहर के भी अनिक कई छेत्र के लोगों को रोजगार मिल पाया है और उनका जीवन इस तर उचा उट पाया है तो आपने देखा कि किस तरह रायपूर शहर लगातार विकास की और अग्रिसर होता रहा है